Rabi Lamichhane Nepal के नंबर वन पत्रकार और नंबर वन जर्नलिस्ट, सुप्रसिद्ध जर्नलिस्ट, जो कि एक प्रोग्राम चलाया करते थे सीधा कुरा जनता संग, जो कि नेपाल में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और सारे लोग उसे पसंद भी करते हैं। दोस्तों, उस कार्यक्रम में Rabi Lamichhane सारे लोगों की मन की बातें सीधा लाइव में उनकी क्वेश्चन सुनते हैं, उनके सवाल जवाब करते हैं और नेता लोगों को इंटरव्यू करते हैं, उनसे डायरेक्ट जवाब मांगते हैं। दोस्तों, जो प्रोग्राम बहुत ही हिट है, बहुत ही पॉपुलर है, लोग को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। लेकिन दोस्तों, आज नेपाल में ये प्रोग्राम परमानेंटली बंद होने वाला है। आज इस प्रोग्राम का लास्ट एपिसोड टेलीकास्ट होने वाला है और Rabi Lamichhane News 24 को छोड़ने वाला है। तो आखिर Rabi Lamichhane इस News 24 चैनल को क्यों छोड़ रहा है, और छोड़ रहा है तो कई लोग कह रहा है कि राजनीति में वो आने वाले हैं। तो सारे बात पे हम आज बात करेंगे दोस्तों फुल डिटेल में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Rabi Lamichhane अमेरिका में 2007 से 2018 तक काम कर रहे थे सबवे में मैनेजर के पोस्ट पर। दोस्तों, बाद में उन्हें पता नहीं क्या कुछ हुआ कि मुझे नहीं नेपाल में जाकर नेपाल का ही सेवा करना चाहिए, नेपाल में ही कुछ कर गुजरना चाहिए। तो वो अपने नेपाल की राष्ट्र प्रेम के चलते वो अमेरिकन ग्रीन कार्ड होता है जो वो उसे त्याग कर दिए, वहाँ के ऐसो आराम की ज़िंदगी छोड़कर नेपाल में ही आए और वो उन्होंने एक प्रोग्राम स्टार्ट किया जिसका नाम था सीधा कुरा प्रधानमंत्री संघ। लेकिन दोस्तों, ये प्रोग्राम कुछ दिन चलने के बाद उन्हें इस प्रोग्राम से बाहर निकाल दिया गया। तो वो वापस बाउंस बैक करते हुए आए और एक प्रोग्राम सीधा लेकर आए जनता के माझ में, जनता के सामने, जिस प्रोग्राम का नाम था सीधा कुरा जनता संघ। एकदम से ये प्रोग्राम दोस्तों लोगों को इतना लोकप्रिय हुआ, इतना ज्यादा लोग पसंद करने लगे कि रातों रात नेपाल की नंबर वन प्रोग्राम ये बन गया सीधा कुरा जनता संघ। दोस्तों, लोग इस प्रोग्राम को पसंद करने लगे थे और लोग अपना समस्या भी इस प्रोग्राम में लेकर आते थे, जो कि विदेश में भी रहकर उन्हें कोई प्रॉब्लम होता था वो भी वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए इस प्रोग्राम में बात करते थे। तो वीडियो कॉन्फ्रेंस के ही जरिए हर एक प्रॉब्लम का सोल्यूशन यहाँ पर निकाला जाता था। तो वाकई में दोस्तों, ये प्रोग्राम बहुत ही हेल्पफुल था हर एक आदमी के लिए, जो सीधा कुरा जनता संघ नाम का ये प्रोग्राम था दोस्तों। लेकिन अब Rabi Lamichhane जो कि इस प्रोग्राम का होस्ट थे, वो इस प्रोग्राम को ही क्या, इस टेलीविजन को ही छोड़ा है News 24। तो क्या वो राजनीति में आ रहे हैं? कई लोग ये कह रहे हैं कि Rabi Lamichhane अब न्यूज़ मीडिया लाइन छोड़कर अब वो राजनीति करेंगे और नेपाल की राजनीति में ही आकर वो अपना देश के लिए, राष्ट्र प्रेम के लिए, राष्ट्र के लिए कुछ करेंगे। तो दोस्तों जाते जाते जब उन्होंने उनसे पूछा गया कि News 24 आप छोड़ रहे हो तो क्या आप राजनीति में जाओगे, तो उन्होंने साफ साफ शब्दों में कहा कि नहीं, मैं अभी राजनीति में आने का मूड में नहीं हूँ। ये तो भविष्य में क्या होगा ऐसा कुछ नहीं कहा जा सकता है। अपेक्षा तो है राजनीति में आने का, कुछ कर जाने का, लेकिन फिलहाल मैं उस मूड में नहीं हूँ, उस वो चीज़ मेरे माइंड में नहीं है कि मैं राजनीति में आऊँगा। लेकिन मैं मीडिया ही लाइन से, संचार के ही माध्यम से नेपाल के हर एक नेता को वो अपना अपना कर्तव्य याद दिलाता रहूंगा, अपना उसका जो करने का काम है वो उसे याद दिलाऊंगा, कर्तव्य याद दिलाऊंगा कि आपको ये करना है। मैं इससे ही कुछ दूसरे चैनल पे आऊंगा और इससे ज़्यादा बड़ी लार्ज स्केल पे और बड़ी शो लेकर आऊंगा जो ज़्यादा इफेक्टिव हो, जो ज़्यादा लोगों को पसंद आए और जो ज़्यादा काम कर पाए हमारे नए जो प्रोग्राम लेके मैं आऊँगा उसके माध्यम से। तो उन्होंने ये साफ साफ कहा है कि मैं अभी राजनीति में नहीं आ रहा हूं, लेकिन मैं वापस आऊंगा और जरूर आऊंगा संचार ही लाइन में। और सीधा कुरा जनता संघ का जो दूसरा पार्ट होने वाला है, नया प्रोग्राम जो कि बहुत ही बड़ी लार्ज स्केल पे बनेगा और इसे लोग को मुझे लगता है कि बहुत ही पसंद करेगा, क्योंकि ये ज़्यादा ही इफेक्टिव होने वाला है और ज़्यादा ही लोगों को अपने तरफ ये प्रोग्राम खींचेगी। क्योंकि जब Rabi Lamichhane ही ने ये बात बोला है कि मैं अपना ही काम करूंगा, संचारकर्मी का ही काम करूंगा, मतलब मीडिया ही के काम करूंगा, लेकिन जो नया प्रोग्राम होने वाला है वो ज़्यादा इफेक्टिव होने वाला है, लार्ज स्केल पे, बड़ी स्केल पे बनने वाली है ये प्रोग्राम। तो दोस्तों आप लोग वेट कीजिए Rabi Lamichhane सर का नया प्रोग्राम का, जो कि बहुत ही फाड़ होने वाला है। वो कहा जाता है ना दोस्तों कि शेर जब दो कदम पीछे जाए तो ये मत समझना चाहिए कि शेर डर चुका है। इसका मतलब ये है कि शेर छलांग लगाने के लिए पीछा गया है और वैसा ही Rabi Lamichhane बड़ा पंजा मारने के लिए, बड़ी छलांग मारने के लिए News 24 को छोड़ा है। तो इसका मतलब ये मत आप लोग समझो कि वो अभी राजनीति में जा रहे हैं। वो एक बड़ी प्रोग्राम लेके आएगा जो कि लोगों का दुख दर्द कष्ट है वो सीधे आ, सरकार के सामने रख पाएगा और सरकार की जो वास्तविकता है वो सबके सामने दिखा पाएंगे वो। तो दोस्तों आप लोग वेट कीजिए Rabi Lamichhane सर की नए प्रोग्राम की। और दोस्तों आपको क्या लगा था कि Rabi Lamichhane सर राजनीति में जाएंगे या मीडिया ही में आएंगे और दूसरा प्रोग्राम लेके आएंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताना। और ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताना। और वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर देना। और ऐसे ही नेपाल से रिलेटेड हर एक न्यूज सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी दबा देना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद, खुदा हाफिज, have a nice day.